हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आप सभी का स्वागत है मेरी इस वीडियो में। आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए एक नई वीडियो, जिसमें मैं बताऊँगी आपको readymade kutre में लाइनिंग किस तरह से स्टिच की जाती है। तो ये हमारे पास कॉटन का कुर्ता था, तो इसमें हमें अब लाइनिंग लगानी थी। ये थोड़ा सा पतला था। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रहा हमारा कुर्ता। तो करना क्या है, सबसे पहले हमें इसकी सिलाई खोल देनी है चारों साइड की और बाजुओं को अलग से कर देना है। तो बाजू हमने इससे निकाल दी थी और जो फिटिंग वाली सिलाई थी वो भी हमने खोल दी थी। तो देखिए कितना सब पतला लग रहा था। तो और स्लीट्स की सिलाई भी हमने खोल दी थी इसकी। तो चलिए अब कुर्ते को हमने डबल फोल्ड कर लिया है, जिस तरह से हम कुर्ते की कटिंग करते हैं। तो इसके बाद हमें अब लाइनिंग का कपड़ा लेना है। तो हमने लाइनिंग का कपड़ा ले लिया। अब इसको हम चार भाग में फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर हमें हम कुर्ता रख देंगे कटिंग के लिए, ताकि कुर्ते के अकॉर्डिंग हमें लाइनिंग कट कर सके। इस तरह से हमें कुर्ता रख देना है। तो फ्रंट से हमें डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए कुर्ते को रखना है। इस तरह से ये देखिए हमने डेढ़ इंच का मार्जिन रख दिया है और कुर्ते को सीधी तरह से इसके ऊपर रख दिया है ताकि कुर्ते की लाइनिंग हम कट कर सके। तो ये जो डेढ़ इंच का मार्जिन हमने लिया है ये हमारा सिलाई में जाएगा, ताकि धोने के बाद लाइनिंग कई बार श्रिंक हो जाती है तो इसमें हम कच्ची सिलाई लगाएँगे और बाद में हम इसको खोल के पूरा कर सकते हैं। तो लाइनिंग हमारी कट हो चुकी है। तो इसके बाद हम अब इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग करते हैं। स्टिचिंग करने के लिए हमें सबसे पहले लाइनिंग को अलग कर लेना है और जो डेढ़ इंच की हमने निशान लगाई है तो उसमें हमें अब कच्ची सिलाई लगानी है। तो ये देखिए हमने इसमें सिलाई लगा ली है दोनों पार्ट में, बैक पार्ट में भी और फ्रंट में भी। तो इसको अभी हमें इस तरह से खोल देना है और इसके ऊपर कुर्ता रख देना है फ्रंट पार्ट का। तो इस तरह से हमने कुर्ता रख दिया है अब। तो मेरे शोल्डर ओपन नहीं हो रहे थे, आप चाहे तो अपने शोल्डर को अलग अलग करके दो भाग में बांट सकते हैं, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को। तो मैं आर्मोल से होते हुए इसमें सिलाई लगाऊँगी। शोल्डर में पहले सिलाई नहीं लगाऊँगी क्योंकि अभी हमें गला भी बनाना है। तो ये देखिए आर्मोल से होते हुए हम इसमें सिलाई कर रहे हैं। एकदम बराबर से हमें इसकी सिलाई करनी है। दोनों साइड से हम इसमें सिलाई कर रहे हैं। तो मैंने दोनों पार्ट में लाइनिंग को अटैच कर लिया है। अगर आपके पास सिल्क का कुर्ता या सिल्क की लाइनिंग है तो उसमें हमें डेढ़ इंच का मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो उसके हम सीधा ही इसमें स्टिच कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने लाइनिंग को स्टिच कर लिया है। तो इसके बाद हमें अब गला बनाना है। तो मेरे कुर्ते में वी शेप में गला था, तो मैं इसको अब वी शेप में कट करूँगी लाइनिंग को। आपके कुर्ते में जिस भी शेप में गला होगा तो आप उसके अकॉर्डिंग अपना गला बना सकते हैं लाइनिंग काट के। तो ये देखिए मैंने अपना गला भी काट लिया है वी शेप में और बैक पार्ट में मेरा राउंड शेप में था। तो इसको मैं उल्टा करके अब आपको दिखा देती हूँ।
तो ये देखिए, उल्टा करके कुछ इस तरह से आ रहा है। अभी हमने शोल्डर अटैच नहीं किया है क्योंकि गला बनाना था। तो ये देखिए, हमने गले को वी शेप में इस तरह से फोल्ड कर लेना है डबल। तो इसमें हमें सिलाई करेंगे। फ्रंट साइड में हमें वी शेप में सिलाई लगानी है और जो हमारा बैक पार्ट है तो उसमें हमें राउंड शेप में सिलाई लगानी है। जैसे ही हम सिलाई लगाएँगे दोनों पार्ट में तो साथ ही साथ हम इसके शोल्डर को भी स्टिच कर लेंगे। इस तरह से हम इसको बंद कर लेते हैं लाइनिंग को और इसमें सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा गला तैयार हो चुका है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। इसके बाद हम इसके फिटिंग की सिलाई लगाएँगे। तो सीधी तरफ़ पलटने से ये कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ये देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमने लाइनिंग को इसमें स्टिच कर लिया है। तो चलिए अब लगाते हैं हम इसमें फिटिंग की सिलाई। तो मैंने निशान लगा लिए थे। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इसमें निशान लगा लें और फिटिंग की सिलाई लगा लें। तो ये देखिए हमने सिलाई और बाजू दोनों कर ली है इसमें। तो बाजुएँ भी हमने स्टिच कर ली। बाजू में कोई काम नहीं था तो हमने बाजुओं को इसी में स्टिच कर लिया। तो अब बारी आती है पल्लों की। तो पल्लों को हमें प्रेस से फोल्ड कर लेना है, जिससे कि हम सीधी सिलाई कर सके इसमें। तो ये देखिए हमने प्रेस करके इसको फोल्ड कर लिया है। तो दूसरा फोल्ड हम जब सिलाई करेंगे उस टाइम देंगे साथ ही साथ इस तरह से। ये देखिए सिलाई करने के बाद कुर्ता कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ये देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमने लाइनिंग को अटैच किया और कुर्ते की स्लीट्स में सिलाई लगाई। तो ये था पूरा कुर्ते का ट्यूटोरियल जिसमें हमने लाइनिंग को स्टिच किया readymade कुर्ते में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।